जो गेट होता है वो खुल जा रहा है। ये देखिए। नमस्कार दोस्तों, आज एक नए वीडियो में फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों, अभी गर्मी का सीजन चल रहा है और बहुत ज़्यादा धूप अभी बाहर निकल चुका है। और ये देखिए आप सूर्य देवता को, शायद आपको दिखाई भी नहीं दे रहा है, लेकिन जो सूर्य देवता है वो अपने काम में बहुत ही माहिर है, बहुत ही सनलाइट दे रहे हैं आजकल। तो इस सिचुएशन में क्या होता है, जब आप बाहर जाते हैं और अपना कार को पार्क करने के लिए कोई शेड या कोई गैरेज नहीं मिलता है और डायरेक्ट सनलाइट में हम लोग कार को खड़ी कर देते हैं, तो इस सिचुएशन में दो चार टिप्स मैं आप लोगों को बताऊंगा। अगर आपने वो टिप फॉलो कर लिया तो कार का कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो चलिए बताते हैं वो टिप क्या है क्या करके पेज। तो चलिए चलते हैं कार के पास। और पहला जो टिप है, हम लोग क्या करते हैं, जब हम डायरेक्ट सनलाइट में अपना कार को खड़े करते हैं, एक मिनट रुकिए, चाबी को कर लेते हैं ऑन। तो हम लोग क्या करते हैं, ये जो शीशा आप देख रहे हो ना, इसको पूरा आप कर देते हैं, ऐसे करके पूरा आप कर देते हैं। लेकिन ये ऐसा नहीं करना चाहिए, थोड़ा सा खुला करके छोड़ देना चाहिए, ऐसे इतना नहीं, इतना सा। और इसे करने के टाइम ख्याल रखें, अगर बाहर से किसी का हाथ अंदर ना आए, नहीं तो अपना कार का जो सामान है वो चोरी भी हो सकता है। तो ऐसे करके छोड़ दीजिए, ऐसे करके चारों जो विंडो है उसको भी ऐसे थोड़ा थोड़ा खोल के छोड़ दीजिए। हॉट एयर होंगे वो वहाँ से निकल जाएगा। ये जो आप देख रहे हो या खिड़की से बाहर निकल जाए चला। अभी चलते हैं दो नंबर पॉइंट पे। तो आपको क्या करना है, ये एक ऐसा करके एक टॉवल लेना है और टॉवल लेने के बाद ये जो आप टॉवल देख रहे हो ये थोड़ा सा बड़ा साइज का लेना चाहिए, क्योंकि इस जो डैशबोर्ड आप देख रहे हो इसको पूरा ढकना है अभी इसके लेकर। तो इस टॉवल को आप यहाँ ढक दीजिए, क्योंकि सनलाइट जब डायरेक्ट यहाँ पे पड़ता है ना, तो इसका जो कलर होता है बहुत जल्दी ही फेड हो जाते हैं। तो चलिए मैं टॉवल को पहले इसके ऊपर बिछा लेता हूँ, उसके बाद बात करता हूँ। तो मैंने जो है मेरा टॉवल आप देख सकते हो, मैंने डैशबोर्ड को पूरा ढक के रखा है। और ये ऐसा करने से डायरेक्ट सनलाइट डैशबोर्ड के ऊपर नहीं पड़ते हैं और उसका जो कलर होते हैं बहुत जल्दी से फेड नहीं होते हैं। तो आप भी ये कार के साथ टॉवल रखिए, जब भी धूप में खड़े होते हैं तो डैशबोर्ड के ऊपर ये टॉवल बिछा देना, तो इसका जो कलर है वो बहुत ही अच्छा रहेगा। तो दोस्तों अभी देखिए टाइम हो रहा है ग्यारह बज के सत्ताईस मिनट। तो और, और इस टाइम में क्या होता है, इस टाइम में सनलाइट बहुत ही ज़्यादा रहता है। और हम लोग क्या गलती करते हैं, सन पूरा एकदम बारह बज के क्या होता है, हम लोगों के हम लोगों के जो सिर है उसके ऊपर चले जाते हैं। और उस टाइम में क्या होता है, ये जो आप डैशबोर्ड देख रहे हो, सनलाइट यहाँ डायरेक्ट आके गिरता है। तो इस सिचुएशन में आपको क्या करना है, जब तीन बज गए, जब तीन या चार बज जाते हैं तो उस टाइम में क्या करता है, क्या होता है, सनलाइट एक ट्रायंगल पोजीशन पे होता है। और अगर मान लीजिए अभी तीन बज रहा है तो तीन बज रहे के टाइम में क्या होता है, सनलाइट ट्रायंगल पे रहते हैं। तो अगर मान लीजिए आप इस साइड पे सन है तो आपको क्या करना है, ये जो डैशबोर्ड है इसको यहाँ इधर रखना चाहिए। तो क्या होता, तो ये ऐसे रखने से क्या होता है, यहाँ जो सन रहता है और सनलाइट यहाँ डायरेक्ट आके पड़ता है डैशबोर्ड पे। तो हमें क्या करना है, ये जो कार मैंने पार्किंग की है इसको घुमा के इसका जो मुंह है, इसका जो फ्रंट, फ्रंट एरिया है, इसको इधर रखना है। इधर रखने से क्या होगा, डैशबोर्ड आप लोग यहाँ देख सकोगे, डैशबोर्ड इसका यहाँ होगा और डायरेक्ट सनलाइट यहाँ नहीं गिरेगा। तो हम लोग ये गलती करते हैं, तो ये गलती मत करना। अभी तो दोपहर के बारह बजने का टाइम हो चुका है, तो अभी तो आप तो अभी कुछ नहीं कर सकते, जिधर ही अपना फ्रंट, फ्रंट एरिया रखिए, सनलाइट तो डायरेक्ट ही डैशबोर्ड के ऊपर गिरेगा। तो इस सिचुएशन में आपको ऐसा करना है, ऐसा गलती नहीं करना है। अपना जो माइंड है उसको थोड़ा सा माइंड लगाना है इसके ऊपर। और दोस्तों धूप में हम लोग क्या करते हैं, हम लोग ज़्यादा जो टायर है उसका जो प्रेशर है वो ज़्यादा से ज़्यादा चेक नहीं कर पाते हैं। तो इस टाइम में कंपनी जितना ही रिकमेंड करते हैं उतना ही प्रेशर रखिए, ना उससे कम ना उससे ज़्यादा, क्योंकि धूप के टाइम में गर्मी की जो मौसम होता है उस टाइम में इसका जो टायर का जो प्रेशर होता है वो अपने आप बढ़ जाता है। तो प्रेशर जितना रिकमेंड किया है कंपनी ने उतना ही रखे, उससे ज़्यादा ना रखे। दोस्तों और एक टिप मैं आपको बताना चाहता हूँ, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप है। जब दोस्तों हम लोग ऐसी पोजीशन में खड़े होते हैं और ये जो आप शीशा देख रहे हो, ये हम थोड़ा सा भी खुल के नहीं रख सकते हैं, क्योंकि ऐसा पोजीशन हो ही जाता है। कभी-कभी चोरों का डर रहता है और तूफानी बारिश होते हैं तो यहाँ से बहुत ही कीचड़ घुस जाते हैं अंदर में। उस टाइम में हम लोग क्या करते हैं, इसको पूरा उठा के छोड़ देते हैं। लेकिन इसे पूरा उठाने से क्या होता है, ये जो आप केबिन देख रहे हो, इस केबिन के अंदर बहुत ही गर्म यार रह जाते हैं। तो और उस पोजीशन में क्या करना चाहिए, ये जो आप नॉब देख रहे हो तो इस, इस नॉब को इस तरफ करके छोड़ देना है, यहाँ इस तरफ ऐसे करके नहीं छोड़ना है। ऐसे करने से क्या होता है, अंदर का जो यार होता है वो बाहर नहीं जा पाएगा। और अगर आपने इस तरफ करके छोड़ दिया तो देखिए यहाँ से बाहर का यार अंदर आता है। अगर बाहर का यार अंदर आता है तो अंदर का यार भी बाहर जा सकता है। इसलिए इसको इस तरह से ना करके इस तरह से रख के छोड़ देना चाहिए। और इसका मैं आप लोगों को एक प्रूफ भी दिखा देता हूँ। यह है ग्लव बॉक्स, तो ग्लव बॉक्स को मैंने थोड़ा सा खोल दिया है। चलिए अब हम आप लोगों को दिखाते हैं इसका प्रूफ कैसे काम करता है ये। अब देखिए, इसको पूरा ही खोलना होगा ग्लोव बॉक्स को। अब आप देखिए क्या डिफरेंस होता है ये खोलने से। ये देखिए, ये देखिए, ये मैं ऑन ऑफ कर रहा हूँ, इस टाइप कर रहा हूँ और ये इधर भी कर रहा हूँ। तो अभी मैंने देखिए आप, ये देखिए एयर आने का जो गेट होता है वो खुल जा रहा है। ये देखिए, ये हो गया, ये हो गया बंद, और इस तरफ करने से खुल जाता है, इस तरफ करने से खुल जाता है। तो ये देखिए आप, जो गेट है यार बाहर निकलने का वो खुल गया है और यहाँ से यार बाहर चला जाता है। जो गर्म यार होते हैं, ये देखिए मैंने फिर से खोल दिया है। यहाँ से जो केबिन का गर्म एयर होते हैं ना, वो यहाँ से बाहर चला जाता है और केबिन का जो वेदर है वो उतना गर्म नहीं रहता है। गर्म रहता है लेकिन उतना ज़्यादा गर्म नहीं होता है, ठीक है।
और ध्यान रखें, जब भी अपना कार धूप में खड़ी करते हो तो उस टाइम में क्या करना है, अपना जो कार कवर, कार का जो कवर होते हैं उसको नहीं डालना है। मतलब कार को कवर नहीं करना है। कार को कवर करने से अंदर का जो गैस होते हैं वो कवर के अंदर ही रह जाते हैं, तो ऐसा ना करना है, खाली छोड़ देना है अपना कार को।
तो दोस्तों मैंने जो जो टिप्स बताया, आप लोग अगर बाहर जाते हो और अपने कार को धूप के बड़ी मतलब मतलब बहुत ज़्यादा धूप में खड़ी करते हो तो ये टिप्स अपना लेना, अपना जो कार है उसका केबिन बहुत ही अच्छे से रहेगा और कोई भी जो पार्ट है वो ख़राब नहीं होगा। तो चलते हैं दोस्तों, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि कार रिलेटेड ऐसे वीडियो मैं अपने चैनल पे डालता रहता हूँ। तो चलिए चलते, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।